नमस्कार दोस्तों, बहुत-बहुत स्वागत है आप सबका सरकारी परिशा चानल में दोस्तों, मैं हूँ मेश्वन मौर्या और आज मैं आप सब्सक्राइब करने वाला हूँ यूनियन बजट 2022 स्टेज की मुख्य बातों को बहुत important है, आप सबको जानना चाहिए और अगर आप contradictory ज्याम देने जा रहे हैं तो उसके लिए बहुत important होई जाता है तो budget की मुख्य बातों को discuss करने से पहले थोड़ा जान लेते हैं कि budget को प्रस्तूत करने का पहले का प्रॉसेस होता है वो क्या होता है तो दोस्तों हर साल की तरह इस बार का भी जो बजट है वो वितमंत्री के दोरा प्रस्तुत किया गया और हमारी जो वितमंत्री है वो निर्मला सितारमन है तो उन्होंने ये बजट प्रस्तुत किया और बजट प्रस्तुत करने का जो पहले प्रॉसेस है मतलब कि उसको किस तर लगाना चाहा रहा है तुन बड़ा एक Plan त्यार करना जाता है, अध्राप्टिंग को दो करें बटूर। उस पर काम करना स्टार्ट कर देती है। तो वो तीन मेने स्टार्ट हो जाता है तो टीम उस पर काम करना start कर देती है team को एक तरीके से जब काम पर लगा दिया जाता है तो इस पूरी पूरी team को एक तरीके से lock-in period पर रख दिया जाता है जहां दोस्तों लॉक in period को मतलब यह कि एक तरीके से लोग हो जाते हैं और इसका रीजन यह लेता है कि government concern रहती है कि कहीं budget का data जो है वो लीक न हो जाए फाइनली जब यह budget त्यार होता है और सारे के सारे जो team members है वो बाहर जबाते हैं तो उनके लिए हल्वा ceremony रखी जाती है और अचाइज बार क्या हुआ कि 2022 बाइस देज के budget के लिए हल्वा ceremony नहीं रखी गई थी तो निर्मला सीतर रमण एक तरीके से वित्व मंतराले से बाहर आती है अपने police के साथ police का मतलब यह है कि जो basically यहां पर जो राजमंतरी है मतलब की वित्व राजमंतरी है उनके साथ आती है देकि यहां पर यह फोटो में है यह दोनों क्या है वित्व राजमंतरी है राइट question में एक तरीके से में आप से पूछ सकता हूँ आप मुझे comment बताईए कि इनके नाम क्या है यह भी important है आपको जानना चाहिए तो इन राजमंतरी के साथ वित्व मंतरी बाहर निकलती है वित्व मंतराले से और वो प्रेजिडेंट से मिलने जाती है और प्रेजिडेंट से किया गया था वो सुबह 11 वज़े से स्टार्ट किया गया था इसको रखा गया था 11 एम और यह जो टाइमिंग है इसको भी आप थोड़ा से जान लीजे होता क्या था कि अभी कुछ साल पहले मतलब इसको ब्रिटिस काल से ही कुछ साल पहले तक जो ट्रेंड रहा है बजट क इसको प्रस्तुत करने का वो साम को ही जनली प्रस्तुत किया जाता था लेकिन अभी यह इसको चेंज कर दिया गया है अब इसको सुबह प्रस्तुत किया जाता है और इसको फर्स्ट फेव से प्रस्तुत किया जाता है तो यह भी इंपॉर्टन चेंज है आपको जानना चाह कुछ important facts को या यू कहलें कि budget के term में कुछ static points को मतलब अगर हम यहाँ पर बात करें union budget of India के facts के बारे में तो आपको यहाँ पर मालूम होना चाहिए कि यह जो budget होता है उसको एक तरीके से constitution में किस तरीके से wording दी जाती है किस तरीके से refer किया जाता है तो मैं आप उता दूँ कि constitution में जो wording है बजट के लिए वो एक तरीके से प्रसुत किया जाता है as a annual financial statement under the article 112 जिया दोस्तों जिसको एक तरीके से annual financial statement रखा गया है under the article 112 मतलब कि एक तरीके से कोई भी government होगी उसको अपना एक annual financial statement रखना पड़ेगा और यह constitutionally रखा गया है मतलब कि कोई भी government होगी उसको अपना एक annual financial statement रखना पड़ेगा उस statement में उसको बताना पड़ेगा कि वो क्या प्लान कर रही है और उसकी planning में कितने खर्चे निकल करा रहे हैं और उसकी कितनी आमदनी हो रही है basically ये एक तरीके से समझने के लिए रखा जाता है कि देश की economic की health किस तरीके से चल रही है आप उस health से किस तरीके से आगे बढ़ना चाह रहे है और अगर हम यहां पर देखें presentation date को आप देख लिए यहां पर 1st February of the year रखा गया है मतलब यह change आया है 1st February से अब इसको प्रस्तुत किया जाएगा और अगर हम यहां पर important note के तौर पर आप इसको देख लिजे कि 2016 तक इसको जो देखा जाता है वह last working day of February रखा जाता है तो यह बजट प्रस्तुती का एक तरके से डेट है वह आपके दिमाग में एकदम से याद हो जानी चाहिए और presented by finance minister जहां finance minister इसको प्रस्तुत करते हैं presentation जो location होती है वह obviously parliament में होती है first union budget अगर आप यहाँ पर जानना चाहिए तो 26 November 1947 को RK सन मुखम चेटी के द्वारा इसको प्रस्तुत किया जाता है तो यह भी आप अच्छे तरीके से याद कर लीजे first woman finance minister जो है वह इंदरा गानी है यह भी आपको अच्छे तरीके से याद हो जाना चाहिए budget को प्रस्तुत करते समय वित मंतरियों के हाथ में इस तरीके के backs मतलब कि आपी तो आपने ये वाला देखा होगा इससे पहले आपने ये वाला देखा होगा यह black में है और इसके पहले आपने red में भी इसको देखा होगा तो क्या कोई भी finance minister कोई भी back लेके जा सकता है तो हाला कि इसमें कोई foundation नहीं है, कोई constitutional इसमें एक तरीके से प्रावधान नहीं रखा गया है, हाला कि ये एक तरीके से train के तौर पे देखा जाता है, अगर आप यहाँ पे word meaning में जाएं budget, तो budget एक तरीके से आप इसको मोड़े तौर पे economical point of view से समझते हैं, कि इसको एक तरीके से statement के तौर पे देखा जाता है, planning देखे जाती है, कि कोई भी government, कोई भी company, कोई भी organization, अपने action plan को देखती है, उसमें किस तरीके से उसके खर्चे होने वाए है, किस तरीके से उसकी आमदनी आ रही है, इस सब का एक तरीके से वो मोटे तौर पे लेखा जोखा होता है, जुसको यहाँ पे भाही खाता भी कई बार बोला जाता है अपने Indian culture में, तो यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि budget की जो word meaning है, या यूँ कहलें कि budget word की जो origin है, वो एक word है, जो कि French word है, बाउजेट उससे आया हुआ है, यहाँ पर लिख दे रहा हूँ, आप उसको अच्छे तरीके से दिमाग में रख लीजे, बाउजेट, तो इस word से आया है, और basically इस word की जो meaning है, that is leather, जी हाँ दोस्तों, यह जो bag होता था, वो actually में leather bag होता था, और AC में generally budget की जो भी copies होती थी, physical copies होती तो उनको रखा जाता था और finance minister उन copies को पढ़ते थे, और एक दर्गे से present करते थे, तो आप यहाँ पर समझ गया होंगे, कि जो budget है, वो इस leather bag के huge के point of view से यहाँ पर इस word की origination होती है, तो इसका European countries में भी, वहाँ भी बहुत सारी countries में इसी bag में यहने कि leather bag में ही budget को प्रस्तुत किया जाता रहा है, और अभी भी बहुत सारी country में प्रस्तुत किया जाता है, लेकिन आपने इंडिया में क्या होता है कि वित्तमंत्री निर्मला सिता रमण इसमें एक change लाती है, change यह आता है कि 2018 में, 2018 में वो इस leather bag को change कर देती हैं, और इसकी जगा एक कपड़े के bag को introduce करती है, यहां दोस्तों अपना पूरा एक तरिके से, जो भी मतलब document होता है, वो एक कपड़े के bag में लेकर जाती है, और basically इसका नाम देती है, बही खाता, तो यह भी एक तरिके से बहुत important है, आपको यह wording अच्छे तरिके से याद रखनी चीए, बहुत जाना पहचाना नाम है, आ आपने खुब, अगर आप गाउं से रहे हैं, तो यह भी खाता wording आपने खुब इसको सुना होगा, तो बजट एक जगा एक तरिके से नाम दिया इसका बही खाता, वो इस कपड़े के bag में इसको लेकर आती है, और इसमें होता है, क्या होता है, आप देखें, यहां की 1st 521 क तो निर्मला सीता रमण अपना जो बजट है, वो पहला पेपरलेस बजट परस्तुत किया जाता है, भारत का यह समझे लें, भारत का पहला पेपरलेस बजट परस्तुत किया जाता है, वो भी निर्मला सीता रमण जी के द्वारा, तो हलाकि इसमें जो एक तरिके से बात की जा रहे है कि paperless budget वो एक tablet के थे थूरूस budget को पढ़ती है और वह अपना tablet जो है वो इसी बैग में लेका आती है इसी बैग में उस tablet को लेका रहती है मतलब looks like भही खाता जिसको आप भही खाता बोल रहे है वो tablet भी इसे त्रीके से वो इसमें लेकर आ रही है तो यह आपको अच्छे तरीके से याद हो जाना चाहिए आपको यह समझ में आ गया होगा बजट वर्ड की ओरिजिन क्या है और यहां पर इन बैक्स को यूज करने का एक जो ट्रेंड का रीजिन है वो क्या रहा है नाओ यहां पर थोड़ा से समझ लेते हैं क बजट का एक तरीके से जो मोटे तोर पे डेटा तयार किया गया है खास तोर पे 2022 और 2023 के लिए उसको किस तरीके से रखा गया है किस तरीके से समझा जा रहा है बजट को तो इसमें बजट कोई भी हो उसमें मोटे तोर पे दो ही चीजों का एक तरीके से ख्याल रखा जाता है कि पैसा कहां से आ रहा है और पैसा कहां जा रहा है मतलब पैसा मतलब आपकी जो एक तरीके से आमदनी है वो कहां कहां से आ रही है और आपके जो खर्चें वो किन-किन फेल्ट में जा रहे हैं तो उसी तरीके कि जो आमदनी है वो किन-किन फिल्ड से हो रही है तो आप यहाँ पर देख सकते हैं आप देखो यहाँ पर गौर्मेंट की जो एक तरीके से यहाँ पर रुपी में डेटा रखा गया है इसको आप पैसे से भी समझ सकते हो अगर आपको यहाँ पर डेशमल कंफूजन हो जा र उपने वो दो पैसा है मतलब कि तरीके से दो परसेंट है गौर्मेंट के लिए गौर्मेंट की आमदनी के लिए non-debt कैपिटल रिषीप के तौर पे और यहाँ पर नाटेक्स जो रिविन्यू है वो 5% है यनिकी 5 पैसा है और जो गौड सेंट सर्विस टेक्स से आमदनी हो जो आ रहा है वो 15% है यानि कि 15 पैसा है और यहां पर एक तरिके से जो मोटे तोर पे उसको लेना पढ़ रहा है गौवर्मेंट को बारूइंग प्रोसेस होता है कौँसी फिल्ड उसमें इंवाल्व होती है उसको थोड़ा तर भी बाद में डिसकुस कर लेंगे लेकिन आप मोटे तोर पर यह जाने कि गौवर्मेंट के पास जो पैसा आता है वो इन इन फिल्ड से आता है और एक तरिके से इस परसंटेज में आता है और पर इस डेटा को आप मतलब की 2223 के हिसाब से देखिए गौवर्मेंट ने यह जो एक तरीके से रखा है अपना एक्सपेक्टेशन तो उसके टम में यह डेटा है अब यहां पर देख लेते हैं कि पैसा जो है यहनिकि गौवर्मेंट के पास जो पैसा आया वो किस तरीके से खर्च हो रहा है किन-किन fields में वो खर्च हो रहा है तो देखें पैसा कहा जा रहा है गौवर्मेंट का तो यहां पर अगर हम बात करें यह भी देखें यहां पर 100 पैसे के टम में ही बात हो रही है और बिल्कुल आप यहां पर decimal से भी कन्फूज मत हों चुकि यह रूपी मे रखा गया है वड़ आप इसको पैसे में कर्णवर्ट कर सकते हैं तो देखें गौर्वर्मेंट का जो centrally sponsored schemes हैं उसमें 9 पैसा जा रहा है यानि कि 9% पैसा जा रहा है खर्च हो रहा है other expenditure में आप देखें तो other expenditure को आप बाद में देख लीज़ें पैसा है लेकिन पहले आप देखो कि centrally sponsored scheme में 9 पैसा जा रहा है उसके बाद central sector schemes में 15 पैसा जा रहा है और interest payments में 20 पैसा जा रहा है आप देखें यहां पे interest payments क्या रहा है आपने देखा last slide में कि जो हम बात कर रहे हैं बारिंग की तो boring कोई ऐसे थोड़ी नदे देगा उसके लिए वो क्या करेगा interest लेगा तो उसके लिए भी government को क्या करना पड़ता है अगले financial year में उसको वो interest देनी पड़ती है और अगर defense field की बात करें तो government का defense में 8 पैसा खर्च हो रहा है यानिकि 8% पैसा खर्च हो रहा है subsidies में अगर हम बात करें तो वो 8 पैसा जा रहा है subsidies भी खास दूर पर इसमें जो agriculture subsidies है उसके टम में पैसा काफी जाता है तो यह 8 पैसा है और अगर हम finance commission and other transfers की बात करें तो यह 10 पैसा जा रहा है यानिकि 10% जा रहा है state shares of taxes and duties की बात करें तो इसमें 17 पैसा जा रहा है pensions में यह 4% जा रहा है यानिकि 4 पैसा जा रहा है और अगर other expenditure की बात करें तो यह 9 पैसा है तो इस तरह अपकुल मिलाकर यह जो 100 पैसा है और reality क्या होगी मतलब कि किस तरीके का एक final वहाँ पे statement आता है final एक research आती है और यहाँ पे जो goal set किये गए हैं वो achieve हो पाते हैं नहीं हो पाते हैं वो एक final statement होता है जैसे कोई भी assessment year खतम होता है और इसको आप बाद में पढ़ सकते हैं हलाकि आपने जब भी इसको budget को पढ़ा हो तो आप एक तरीके से economic survey और जो assessment year होता है assessment year के बाद जो final statement आता है उसको जरूर पढ़ लिया करें वो competitive exam में कई बार पूछा जाता है तो यह हमने बात कर ली budget में कि पैसा कहां से आता है और पैसा कहां पे जाता है लेकिन अब है कि कई बार budget के जो goals होते हैं उनको meet करने के लिए उनको achieve करने के लिए कई बार पैसिक कमी हो जाती है और पैसिक कमी को पूरा करने के लिए एक तरीके से मैंने जो आपको बताया है कि उसमें government को पैसा एक तरीके से market से लेना पड़ता है बौरो करना पड़ता है तो वह ए चाहिए उस आमदनी से ज्यादा आपके खरच हो गई कि आपकी आपकी आमदनीस से रुपय है लेकिन खर्च जो हो रहा है वो आपका को देटा याद ught आ और है तो देश का जो डेटा अबंट क्रोशन रहा है कितना रहा है 2020 और 21 का जो रहा है वो 9.2 परसंट रहा है यह आप अच्छे स्याद कर लें वह अगर हम बात करें 2021 2022 की 2022 की तो यह 6.9% रहा है कितना रहा है और अगर हम बात करें 22 और 30 की तो इसमें एक तरिके से टार्गेट रखा गया है, टार्गेट रखा गया है, कितने का, 6.4% का रखा गया है, और एक मोटे टार्गेट के तौर पे जो गवर्मेंट का एक तरिके से टार्गेट है, जो विजन है, वो यह है कि आने वाले 25 और 26 तक हमारा जो फिसकल डेफिसित है, वो एक तरिके से 4.5 तो 25 पॉइनट फवाइव यह निया कि आने वाले चाथ साल में जो देश का एक तरी पॉसकल डेफिसिट है वह कम हो जाएगा फॉइनट फाइव परसेट और वह ना भी चाहिए कम विकॉज आपको बता दूँ कि फीस्कल जो g-adv होता है वो यहाँ पे देखो मैं लिख दे रहा हूं कोन समझ में आती है कि रूञे क्लवह आता है कि तरी की फारीम करें वे अपने गोल को अशीव कर पा रही है या कोई emergency भी अगर पढ़ रही है उसको ज़्यादा खर्चे करने पढ़ रहे हैं तो वो उसके लिए पैसा arrange कर पा रहे है without borrowing तो fiscal deficit एक बहुत important data होता है इसके time में question बनते रहे हैं यह आपको जरूर याद कर लेना चाहिए और यह जो मैंने आपको लिखा यह अच्छे तरीके से आप याद कर लिए है अब देखिए यहाँ पर होता क्या है कि government किस तरीके से कुछ अलग प्लान करती है या कुछ challenges government के सामने आते हैं और इन challenges को ख़तम करने के लिए government किस तरीके के steps को लेती है किन economical activities को follow करती है जिसके विए से in challenges को ख़तम किया सके या budget में जो भी goals set किये गए हैं उन goals को किस तरीके से पूरा किया जा सके तो इन ही challenges को पूरा करने के टर्म में जो खुछ economical activities हैं, उनमें से एक दो हैं, वो आपको जानना बहुत ज़रूरी है, उसका डाम में भी question बनता रहा है, पहला ये है कि dis investment, क्या है, dis investment, ये बहुत बार पूछा गया है, एक तरीके से इसको minimize word बोला जाता है हिंदी में, तो dis investment क्या है, तो government क्या करती है, हर साल एक तरीके से अपनी जो भी public property है, मतलब कि उसकी जिन भी companies में उसके shares हैं, government के, वो क्या करती है, कई बार अपने shares को बेचती है publicly, और इन shares के बेचने के process से अपने लिए fund raise करती है, तो हर साल एक तरीके से government का ये target रहता है, कि वो अपने budget को पूरा करने के लिए या अपने खर्चों को पूरा करने के लिए इस financial year में या इस assessment year में इतने dis investment का goal रखेगी, मतलब अपने कुछ shares को बेचेगी, ताकि उसको इतना fund मिल पाए, तो मैं आपको बता दूँ कि अगर financial year 2022 की हम बात करें, मतलब की ये जो एक तरीके से target रखा गया है, 2021 से 2022 की बात करें, तो government ने जो assessment year मतलब की 2021 के लिए जो target रखा था, वो 1.75 lakh करोड का रखा था, कितना रखा था? 1.75 lakh करोड का target तो मैं आपको देखो, यहाँ पर थोड़ा से इसको explain कर देता हूँ, 2021 से 2022 के लिए, जो investment जो target रहा है, वो 1.75 lakh करोड रहा है, लेकिन December 2021 तक होता क्या है, कि इसमें सिर्फ 9,240 करोड अचीव हो पाता है, by December 2021 यह जो रहता है, वो सिर्फ 9,240 करोड आप आता है, आप देखें, यहाँ पर क्या है कि यह जो बोल रखा गया था, तो 1.75 lakh करोड रखा गया था, कितना है, यह lakh करोड है, और यह मिल कितना पा रहा है, 9,240 करोड मिल पा रहा है, बहुत कम है, लेकिन अभी आप देखो कि आपको सुनने में आया होगा, आपने इसको अच्छे तरीके से समझ भी लिया होगा, कि LIC का IPO आने वाला है, तो LIC भ पाएगा, बट यह जो मतलब कि यह जो IPO आने वाला है, उससे जरूर बहुत करीब इसके आया जा सकता है, तो यह एक प्रॉसेस आपको समझ में आ गया होगा, कि किस तरीके से डिस इन्वेस्टमेंट से गॉर्मेंट अपने लिए फंड रेज करती है, और एक तरीके से गॉ प्लिक जो कंपनीज हैं, उन में अपने सेर्स को गॉर्मेंट बेशती है, और उसके जरीए एक तरीके से फंड रेज करती है, आप आप इस समझ में आ गया होगा, अब यहाँ पर दूसरा जो एक्टिविटी है, गॉर्मेंट के वो भी जान लेते हैं, वो दूसरी एक्टि सह Luigi का, जहाँ दूसरा हूँ, तो टेक्स कलिशन का, अगर मैं डेटा एक तरीके से आपको बताओं की 2021 और 22 का क्या रहा है, तो मैं आप सब्सक्ति जो टेक्स कलेक्शन का एक तरीके जो टार्गेट रखा गया था, वो रखा गया था 22.2 लेक क्रोर, कितना रखा गया था 22. 22.2 लैग करोड यह टार्गेट रखा गया था 2021 और 22 असेस्मेंट एयर के लिए लेकिन हो क्या रहा है कि दिसंबर 2021 तक दिसंबर 2021 तक यह जो डेटा निकल कराता है या यह जो अचीमेंट आती है गौर्मेंट की वो 19 लैग करोड आती है अब आप देखो बड़ा ही मतलब करोड का और अभी वे आप देखो कि जैनरी, फाबरी, मार्च यह निकी पूरा एक क्वार्टर बचा हुआ है तो इसमें जरूर इस पे अगर एक पुश मारेगे गवर्मेंट तो जरूर यहाँ पे इस टार्गेट को अचीब किया जा सकता है और यह अपने आप में बहुत जिसको एक तरिके से गौवर्मेंट करके मोटे तोर पे या मोटा जो फंड है गौवर्मेंट रेज करती है तो आप आप यहाँ पर फाइनली जान लेते हैं कि बजट 2022 टेज की मुंग के बातें क्या रही है इस बजट में क्या-क्या important announcements की गई है जो कि आपके आने वाले पूछे जा सकते हैं तो आपको जानना बहुत जुरूरी है important points को याद करते जाएगा नोन भी करते जाएगा तो दोस्तों यहाँ पर बजट की जो announcement होती है जब बजट अनौंस किया जाता है वितमंत्री जी के द्वारा तो एक तरीके से वहाँ पर इस budget को नाम दिया जाता है वह क्या रहा है कि 2047 को भारत के आजादी के 100 साल पूरे हो रहे है और मतलब की 25 साल आने बाकी है तो इस 25 साल एक तरीके से अमरितकाल माना गया है अमरितकाल बोला जा रहा है गौश्मन बोल रहे हैं कि यह हमारे लिए अमरितकाल है और इसकी word meaning में आप जाएगे तो जर यहाँ पर गौर्वर्मेंट यह एक तरीके से बताना चाहरे है कि यह जो अमरितकार है याने वाले जो 25 साल है वो देश के लिए बहुत important है इस काल में या इस time period में जो भी decisions लिये जाएंगे जो भी planning की जाएगी वो एक तरीके से future इंडिया को बनाएंगे या आने वाले भार भारत को एक तरीके से नए भारत के रूप में दिखाएगा पूरे विस अस्तर पे तो बहुत important है और अगर हम यहाँ पर 22 के बजट में गौर्वर्मेंट की priorities को देखें तो मैं आपको बढ़ा दूँ कि यहाँ पर गौर्मेंट की जो priorities रही है वो है PM गतिसक्ति और इंक्ल और inclusive development का मतलब यह है कि हर एक जो sector है उसको किस तरीके से inclusive manner में देखा जा रहा है वो एक दूसरे के लिए किस तरीके से complimentary हो सकते है इस तरीके से और productivity को किस तरीके से optimize किया जा सकता है इस पर भी government का focus रहेगा और financial investment को भी एक तरीके से बढ़ाया जाना है तो इस पर focus रहेग अब यहाँ पर अगर हम बात करें कि जो different sectors हैं जो different fields हैं उनके लिए किस तरीके से government ने ये प्लान बनाया है किस तरीके से government ने इन fields को या in sectors को budget allocate किया है वो उस पर थोड़ा नजर माल लेते हैं तो अगर हम यहाँ बात करें थोड़ा से economy related announcements की यानि कि अर्थवेश्ता संब गया होता है तो इन पर इत्यजी अगयर मार्केस को फिर से इस्टैब्लिस करना है ये अपने कुछ expenses हैं तो एक तरीके से इन एक्टीस को खर्चे के तो घझते है कि अगर खास्तों पर जो छोटी इंडस्टी हैं जिसको एक तरीके से financial support चाहिए तो उसको किस तरीके से यहाँ पर manage किया जाए ताकि देश की जो productivity है वो कम नहों पाए तो government ने यहाँ पर रखा है और government ने यह रखा है कि from rupees 5.4 lakh crore to rupees 7.5 lakh crore यह इसने expand किया है मतलब कि एक तरीके से coverage के तरह पर आप इसको देख सकते हैं ताकि जो industries हैं उनको support किया जा सके ECLGS extended coverage expenditure अगर आप यहाँ पर देखें मतलब जिसका है कि emergency credit line guarantee scheme है और इसको extend किया जा रहा है 2023 तक और इसका मतलब यहाँ पर आप सर्फ यही समझें कि यह जो एक तरीके से guarantee cover है वो यहाँ पर 50,000 crore से रुपी 5 lakh crore तक इसको एक तरीके से extend किया जा रहा है और उपी 2,023 तक मतलब यह है कि एक तरीके से जो छोटी industries है और खास तर पर जो MSME है वो stress free हो पाएं अगर उनके पास को stress है financial management को लेकर उनके पास जो एक तरीके से budget है वो कम पढ़ रहा है उसको चलाने के लिए उस company को या उस organization को तो government यहाँ पर एक तरीके से उसको help कर पा रही है इस fund के द तो आपको मालब होना चाहिए कि PLI schemes की जो full form है that is productivity linked incentive schemes जी हाँ तो productivity जो linked incentive schemes है उसको promote करने के लिए basically यह रखा गया है और यहाँ पे 14 sectors को recognize किया गया है बनी कि 14 sectors में एक तरीके से यह जो incentive है वो दिया जाना है और इसमें जो एक तरीके से received investment intentions रखा गया है वो 30 लाइक करोड कर रखा गया है जो कि बहुत एक तरीके से important है because मैंने जैसे आपको बताया है कि MSMEs के लिए stress free होना बहुत जरूरी है because अगर stress रहेगा तो यह अच्छी तरीके से productivity नहीं दे पाएंगे और इस तरीके से जो देश की GDP है उसमें उनका participation नहीं हो पाएगा and अगर मैं बात करें public investment and capital spending की तो आप देखो कि यहाँ पे government एक तरीके से ये promote करना चारी है कि जो public investment है जो capital spending है उसको बढ़ाया जा सके ताकि एक तरीके से market में liquidity आए और economy में liquidity आए ताकि एक तरीके से healthy economy develop हो पाए अब अगर मैं आप दूसरे sector की बात करें और दूसरा sector that is taxation यानिकी income tax, crypto tax, customs duty तो यह आप इसको थोड़ा से समझ लीजे यहाँ पर देखें यहाँ पर no change in IT slips यानि कि पिछले बार के तरह इस बार कोई इसमें change रखा नहीं गया है मतलब कि जो financial year 2023 है इसमें income tax slips में कोई change नहीं किया गया है remain unchanged and no announcement in this regard has been made by finance minister इसमें कोई change नहीं किया गया है आप दूसरा बहुत important है यह आपको मालूम होना चाहिए दूसरा important बात जो है यहाँ पर यह है कि digital assets transfer के term में इन्हों ने जो taxation है उसको बहुत बढ़ाया है और यह है basically 30% and 1% TDS is to be collected on transfer of these assets तो यह 30% tax एक तरके से रखा जा रह है और basically transfer के term में भी रखा जा रहा है मतलब कि देखे यहाँ पर wording जो रखी गई वो रखी गई डिजिटल assets की और इसको मोटे तोर पे देखा जा रहा है crypto tax के तौर पे तो यह जो digital assets transfer है और इसके लिए जो tax लिया जा रहा है basically वही क्या है crypto tax है और मैं आपको बता दूँ उस इसना हम tax लेंगे because government का भी इसमें intention यह है कि जो एक तरीके से रातो रात या रादू इसमें जो कमाई हो जाती है उस कमाई से government को भी फायदा हो सकता है तो इस वाई से इन्हों ने यहाँ पर 30% का slab रखा है और 1% का यहाँ पर TDS भी रखा है तो यह important है और देखिए यहाँ यहाँ पर बहुत important बात है crypto tax wording एक तरीके से यहाँ पर नहीं रखा गया है और यहाँ पर क्रिप्टो करेंसी वर्डिंग भी नहीं रखा गया है सिरफ यहाँ पर बोला गया digital assets transfer जो की एक तरीके से मतलब की signify करता है crypto currency को तो यहाँ पर 30% रखा गया है बेसिकली आपको यह याद रखना है आगे हम देखेंगे crypto currency के बारे में थोड़ा से अब अगर हम यहाँ पर बात करें update IT return की तो मैं आप बता दूँ कि government नहीं यहाँ पर decision लिया है कि कोई भी जो नागरिक है वो एक तरीके से अपने जो return है उसको अच्छे तरीके से भर सकता है आने वाले दो स साल के बाद भी यादि कि अगर वो अपना updated return भनना चाह रहा है उसमें कोई सुधार करना चाह रहा है उसको दो साल का भी time होगा दो साल का मतलब यह है कि जो financial year है जो assessment year है उसके ending के बाद भी उसको दो साल का time मिल जा रहा है तो यह एक तरीक से important यहाँ पर decision माना जा सकता है कई बार क्या होता है कि कुछ लोग एक तरीक से return भनने का intention भी रखते हैं लेकिन कई बार क्या होता है वो closing date चली जाती है तो यहाँ प एक तरीक से government ने रख दिया है कि आप अपना updated return जो है वो date के finish होने के बाद भी अगले दो साल उसको भास सकते हैं alternate minimum tax जो रखा गया है वो cooperative societies के लिए 15% रखा गया है और सर्चाज जो रखा जाता है cooperative societies में वो भी reduced किया गया है और reduced to 7% रखा गया है for income between रूपीज 1 करोड to 10 करोड मतलब cooperative societies के जो income है 1 करोड से 10 करोड के बीच में अगर है तो उनके लिए जो यहाँ पे सर्चाज reduced किया गया है that is 7% तो यह data आप अच्छे तरीकी से जाद कर लें percentage के time में अगर हम बात करें tax deduction limit की government employees के time में तो मैं आप उदाद हूँ कि यहाँ पे increased to 14% on employers contribution to NPS account of state government employees तो कितना किया गया है इसको 14% किया गया है I hope आपको समझ में आ गया होगा देखतें next sector के है उसमें किस तरीके से budget को allocate किया गया है या कि तो देखते हैं इस बार government ने किस तरीके से उसको plan किया है अगर आप यहाँ पर देखें तो government ने plan किया है कि government 60 lakh new jobs create करने जा रही है अगले 5 साल यह data अच्छे तरीके से याद कर लें यह भी तरीके से पूछा जा सकता है कितना यहाँ पर 60 lakh new jobs create होंगी अगले आने वारे 5 सा सब्सक्राइब एक तरीके से यहाँ पर digital ecosystem भी develop किया जाना है और उसको enrich किया जाना है पढ़ने के बाद पढ़ाई करने के बाद जो बच्चे बाहर निकल रहे हैं एक तरीके से job searching में निकल रहे हैं तो उनकी skill को किस तरीके से upgrade किया जा सकता है नई skills उनके साथ किस तरीके स होने वाला है यह डिपेंड करेगा कि इसको किस तरीके से implement किया जा रहा है या इस ecosystem को किस तरीके से structure किया जा रहा है और दोस्तों यहाँ पर जो important plan बनाया गया है वो यह है कि youth के अलावा भी यहाँ पर एक तरीके से online training platforms रखा गया है citizens के लिए भी मतलब कि उन citizens की भी एक त इंडिया में अपने आपको वो convenient महसूस कर पाएं और government also to promote API based skill credentials मतलब कि API based वो कुछ skill credentials को भी एक तरीके से रखने वाली उसको plan करने वाली है एक तरीके से इसमें जो काम आने वाला है वो data science का काम आने वाला है तो यह एक तरीके से important decisions हैं लेकिन इसमें जो major concern है वो यह है कि job creation किस तरीके से होनी है और क्या यहां पर आने वाले 5 साल में 60 lakh new jobs बन पाएंगी या नहीं बन पाएंगे वो आने वाला समय बताएगा नाव देखते हैं यहां पर दूसरा sector जिसमें budget किस तरीके से allocate किया गया है तो दूसरा यहां पर जो sector है that is infrastructure boost जिसको हम नाम दे रहे है PM गतिसक्ति यह बहुत important है दोस्तों यह आप अच्छे तरीके से याद कर लीजे देखे PM गतिसक्ति के तहत यहां पर जो प्लान किया गया है वो यह है कि national highway network to be expanded by 25,000 km during financial year by sentence यह जो financial year है उसमें 25,000 km एक तरीके से expand किया जाना है national highways को यह data अच्छे तरीके से याद कर लीजे वह अगर हम बात करें this tag e-portal की तो वो भी एक तरीके से launch किया जाना है और यहां पर 2000 km of roads to be brought under coverage by financial year this तो इस financial year में 2000 km roads को भी रखा जाना है under coverage तो एक तरीके से coverage एक scheme है उसको भी आप detail में पढ़ सकते हैं तो उस scheme के तहत यहां पर 2000 km रखा जाना है roads को और एक बात यहां पर मतलब कि हर एक railway station को वन प्रोड़क and one railway station के त 이상 के तोर पहें एक तरीके से popularize किया जाएगा तो आप मुझे comment करके बताएए कि वन प्रॉड़क and one railway station basically कि लिए किस तरिके के विन्हें या इसमें इसमें किस तरीके की वात की जा रहे हैं Whitfordip टरेके से यहां पे बारइज्ज करने की बात की जा रहे है کہ मुझे comment में हुष्थर गम ज़रू बताएं आब यहां पे दूसरा तो यह जो 400 न्यू बंदे भारत ट्रेंज का इंट्रोडक्शन है वो अपने आप में बहुत इंपोर्टेंट है बहुत जरूरी है और अगर मैं आप बात करें कि जो टर्मिनल्स हैं वो किस तरीके से देखे जा रहे हैं तो यहाँ पे इन्होंने प्लान किया है 100 प्यम गतिसक कि टर्मिनल्स को भी इंट्रेडूस किया जाना है बहुत इंपोर्टेंट है ना देखे हैं नेक्स सेक्टर क्या है जिसमें गौर्मेंट बजट ऐलोकेट करती है किस तरीके से तो अगर हम बात करें हाउसिंग अर्बन प्लानिंग की तो आप देख पा रहे हैं कि यहाँ प लोग एक तरीके से मतलब जो लाभारती है उनको आइडेंटिफाई किया जाएगा और उनको यह असी लाक न्यू हाउसे एक तरीके से दिये जाएंगे डिस्टिबूट किया जाएंगे और दूसरा जो प्वाइंट है हर घर जल जहां दोस्तों यह भी बहुत इंपॉर्ट हर घर जल का मतलब यहां पर यहां पर 60,000 करोड बजट अलोकेशन हुआ है ताकि टेप वाज़न मतलब कि डिर्येट घरों में नल के द्वारा पानी को पहुछाया जा सके पेजल को पहुचाया जा सके पीने योग पानी को पहुचाया सके तो यह बहुत बहुत होना है 60,000 करोड टैप water प्रोइड कराने के लिए that is 3.8 करोड households के लिए है यह data भी important है इसको भी अच्छे तरिके से याद कर लें और यहां पर दूसरे point के हम बात करें urban planning task force की तो government ने इसमें plan किया है कि एक तरिके से जो urban जो हम planning करते हैं या urban planning में क्या new strategies हो सकती है या किस तरिके के committee को हम introduce कर सकते हैं उस committee में किस तरिके के planners होते होंगे और उन planners के द्वारा क्या new plannings निकल कर आएंगी ताकि हम urban planning को एक तरिके से large scale पर introduce कर पाएं उसको effectively introduce कर पाएं ताकि जो urban capacity building है उसको improve किया जा सके उसको implement किया जा सके नई जगहों पर भी या नए urban areas पर भी तो वही बहुत important है इंफ्रा के अंडर अगर आप देखें तो यह housing का जो planning होती है अर्बन जो planning होती है वह भी बहुत important होता है राइट जोस्तों तो यहां पर एक तरिके से government नहीं यह प्लान किया हुआ है कि वह new task force बनाएगी और उस task force की recommendation के हिसाब से वह urban जो planning है वो करेगी तो यह भी बहुत important है अगर हम बात करें urban planning institutes की तो यहां पर five existing academic institutions for urban planning to be designated as center for excellence with endowment fund of rupees 250 करोड तो एक तरिके से existing academic institutions रखे गए हैं urban planning के time में उनको एक तरिके से यहां पर center for excellence के तोर पर develop किया जाना है और उनके लिए जो एक तरिके से यहां पर fund दिया जाना है that is 250 करोड दिया जाना है यह भी बहुत important है ना अगर हम देखें दूसरा sector जिसमें government budget allocate करती है that is MSMEs and startups यह बहुत important होता है days की economy को boost करने के लिए या new jobs के creation के time में हलाग अगर आप देखें पिछले 2-3 साल का data देखें तो MSMEs और startups ने एक तरिके से यहां को काफी रोजगार दिया है पूरी इंडिया में जो एक तरिके और startups बहुत तेजी से आगे बढ़ रहे हैं तो इनको support करना बहुत जुरूरी है ताकि यह अपने आपको बढ़ा कर पाएं और ज्यादा ज्यादा productivity ला पाएं और ज्यादा ज्यादा रोजगार जनरेट कर पाएं तो यहां पर इनको support करने के लिए एक रखा गया इंटर लिंकिंग आप MSME पोर्टल्स मतलब कि जो MSME पोर्टल्स हैं उनको एक तरीके से government ने इंटर लिंक करने का प्लान बनाया है बहुत सारे यहां कि यह पुरा जो डेटा है इन जो प्लाटफॉर्टल्स की बात हो रही है वह डेटा जो है एक तरीकी से इंटर लिंक होने वाला है मतलब इस इंटर लिंक डेटा के द्वारा गॉर्मेंट प्लान करेगे कि कि किस तरीके से जो MSMEs हैं वो एक दूसरे के लिए complimentary हो पा रही है या कौन सी जो MSME सेक्टर है कौन सी MSME सेक्टर ज्यादा jobs creation कर पा रही है ये definitely बहुत useful होने वाला है और अगर हम बात करें रूरल startups की तो रूरल startups को भी बहुत importance दी जा रही है इसमें plan में रखा गया है because government का ये मानना है कि पूरे देश में हर एक गाउं में या हर एक जो मतलब की जो rural area है जो rural zone है उस zone में कोई ने कोई एक तरीके से कला होती है कोई ने कोई culture होता है जिसके basis पे कोई ने कोई वहाँ पे economical activities चल रही होती है जैसे कर हम बात करें हस्तकला की तो कई बार क्या होता है कि वो जो हस्तकला होती है वो उसको commercialize किया जा सकता है और उसके commercialization से वहाँ के लोगों की आमदिनी को बढ़ाया जा सकता है तो इस point of view से government ने ये भी प्लान किया है कि जो भी एक rural zone है अगर वहाँ पे कोई कला है तो उसको एक तरीके से commercialize किया जा सके और हो सके तो उसको एक तरीके से start-up के तौर पे वहाँ पे develop किया जा सके मतलब अगर वहाँ कोई start-up आना चाह रहा है इस कला को commercialize करने के लिए तो उसको भी एक तरीके से promote किया जा सके ये भी बहुत important है और ड्रोन सकती स्टार्टप्स की बात हो रही है यानि कि देश के टेकनॉलोजी या देश के जो हमारे जीनियस है उनके द्वारा ही ड्रोन सकती स्टार्टप्स को प्रमोट किया जाना है इन स्टार्टप्स को एक तरीके से प्रमोट किया जाना है यहाँ पर बात करें दूसरे सेक्टर की that is agriculture sector related announcements यह भी बहुत important है दोस्तों इसके time में भी आपको data अच्छे से याद कर लेना पड़ेगा जरूर कहने की बनने वाला है देखिए यहाँ पर procurement under MSP की बात हो रही है और किसान अंदोलन ने आपने ये abbreviation जरूर चैसे को सुना होगा मतलब MSP जो होता है एक तरीके से minimum support price होता है जो एक तरीके से government provide कराती है government एक तरीके से guarantee देती है कि आपकी जो फसल है आपका जो आनाज हैं और इसको बढ़ाने के टर्म में जो एक तरीके से budget allocate किया जा रहा है that is 2.37 लाग करोड रखा जाना है during this financial year 2022 और देखिए यहां पर एक important बात आप दोस्तों जान दीजे वो यह है कि 2022 और तेईज को international level पे मैं बात कर रहा हूं अच्छे तरीके से जात कर लिए 2022 होते इसक पाजरा की जो बात होती है यह सब मिलेट्स के अंडर में आते हैं तो basically international level पे इन आनाजों को एक तरीके से प्रमोड किया जाना है या एक तरीके से इनके टर्म में new research को प्रमोड किया जाना है ताकि मोटे आनाज के टर्म में कुछ नई बाते निकल कर आएं वो क्या उसमें nutritional जो facts हैं उसको increase किया सकता है कि नहीं किया सकता है या उनकी जो nutritional value है वो लोगों के खानपान में कितना ज़्यादा उनको introduce किया जा सकता है तो यह बहुत important है आप यह अच्छे तरीके से जान लीजे 2022 तेश को international level पे millets year घुसित किया गया है agriculture point of view से यह अच्छे तरीके से य जैने कि जो खाद तेल है मतलब कि जो बात होती है तिलहन की तो उसको बढ़ाया जाना है मतलब कि इसकी जो productivity है अगर वो बढ़ेगी तब ही एक तरीके से जो हम import करते हैं उसमें कम ही आ पाएगी तो यह बहुत important है यहां पर government इस पर प्लान कर रही है किसान drones की बात हो रही है कि agriculture technology के अंडर हम यहां पर किसान drones को भी introduce कर सकते हैं जो एक तरीके से मतलब की crops के term में या land records के term में या अगर हमें insecticides या fertilizers को भी एक तरीके से चुड़कना है agriculture field में तो वहां पर इन किसान drones को यूज किया जा सकता है मतलब मोटे तो पर यह है कि जो land area है जो agriculture area है उसके record को भी अच्छे तरीके से बनाने के लिए किसान drones का यूज किया जा सकता है और insecticides और fertilizers को भी चलेकने इसका यूज किया सकता है जो चल रही फसल होती है मतलब कि जो फसल चल रही होती मान लोकि की हूँ वो दिया गया और उसमें एक तरीके से जो दो-तीन महीने का टाइम ल advantage होगा किसान ड्रोन्स के द्वारा रिवर लिंकिंग प्रॉजेट भी बहुत important है विकॉज अगर रिवर्स में साल पर पानी रहेगा तो उससे linked जो नहरे हैं उनमें भी पानी रहेगा और definitely वो क्या करेगा जो land area है यानि कि जो agriculture area है उसको ये एक तरीके से जल संसादान मुहया करा पाएगा तो ये बहुत important है दोस्तों इस plan में government ने five river links को एक तरीके से finalize किया है और इसमें cane बेतबा river linking के project के लिए जो worth रखा गया है जो budget allocate किया गया है that is 44,605 crore रखा गया है जो कि बहुत important है तो यहां पे total जो five river links projects हैं वो कौन से हैं आप उसको identify करिए और इसकी listing करके याद करिए बहुत important है question जरूर कहने कहीं बनने वाला है और अब दूस्तों देख लेते हैं कि दूसरा sector क्या है यानि कि अगर हम बात करें education budget की यानि कि government education को किस तरीके से देख रही आने वाले सालों में आपको बदा दूं कि government ने एक तरीके से प्लान किया है कि वो एगरी education को promote करेगी या एगरी education में एक तरीके से तेकि मोटे कार पर इसको आप समझे एगरी education क्या है एगरी education जो basic education आप पढ़ते आ रहे हैं वो तो है ही लेकिन government इसको इस तरीके से देख रही है कि एगरी education में हमें जो new एक तरीके से जो new agriculture जो practices है जो new agricultural tools है या जो agricultural technology है उसको introduce किया जा सके मतलब कि यहाँ पर central government एक तरीके से state governments को encourage करेगी कि वो अपनी जो मतलब जो slavals है agriculture का उसको एक तरीके से modify करे उसमें change लाए ताकि जो जो नीचर है या जो organic farming है या जो modern day agriculture tools है टेकनोलजी है उन सब को introduce किया जा सके लोगों को इसके बारे में aware किया जा सके बहुत important है और अगर हम दूसरा point देखें PME विद्ध्या expansion की तो PME विद्ध्या expansion में बात हो रही है one class one tv channel की तो यह अच्छे से याद कर लें one class one tv channel जो है that is PME विद्ध्या expansion scheme के तहते एक तरीकी से रखा जा रहा है और यहां पर बात की जा रहे है कि जो virtual learning supplementary education है उसको expand किया जाना है और इसी के time में जो channels हैं वो 12 से बढ़ा कर 200 किये जाने हैं यानि कि 12 tv channels से बढ़ा कर इसको 200 new tv channels में एक तरीकी से बढ़ाना है इन channels की संक्या को और दोस्तों यहां पर digital university की भी बात की जा रही है यह plan किया गया है कि new digital university को भी establish किया जा सकेगा ताकि लोग जो है अपनी education को एक तरीके से digital mode में देख सकेएं या अपने कोई भी vocational courses करना चाह रहे हैं खास तर पर digital field में vocational courses करना चाह रहे हैं या वो अपनी skill को upgrade करना चाह रहे हैं तो वो जो digital university है जरूर उनकी help कर पाएगी तो अपने आप में बहुत important है और इसको देखा जा रहा है कि यह जो एक तरीके से university होगी वो एक तरीके से skill development का या skill upgradation के लिए hub की तरह काम करेगा जो की बहुत important है यानि कि digital university भी अपने आप बहुत important यहां पर पहल है तो इसको अच्छे से याद कर लें ना अगर बहुत important है जो मैंने आपको बोला था कि मैं आपको एक तरीके से crypto currency है उसके बारे में थोड़ा बताऊंगा तो यह basically वही है digital rupee by RBI यहनि कि government एक तरीके से यह allow कर दिया है RBI को कि वो cryptocurrency कोई launch कर सकती है अलागे यहां पर crypto currency का मतलब यह नहीं कि उसका नाम भी crypto currency होगा आप confused मत होए crypto currency एक तरीके से उस virtual currency का term है यहां पर government या RBI किस तरीके से उस currency को नाम दे रही है क्या नाम दे रही है और इसके term में जो भी एक तरीके से new जाएगे वो मैं जरूर आपके लिए यहां पर वीडियो मना के दूँगा कि वो currency क्या है और किस तरीके से काम करेगे क्या उसके terms and conditions रहेंगे और यहां पर दूसरी जो बात है that is post office to join core banking यह बहुत important दोस्तों यहां बात की जा रहे है कि जो total 1.5 lakh post offices है 100% मतलब कि जो office से post office 100% उसको एक तरीके से core banking system से जोड़ा जा सकेगा और जोडने का मतलब यह है कि उनको फानेशल इंक्लूजन and access से एनेवल किया जा सकेगा राइट मतलब कि वहां पर नेट बैंकिंग मोबाइल बैंकिंग एटियम्स और यह सारी की सारी चीज़ें जो एक तरीके से बैंकिंग सेक्टर में चल रही है उन सारी चीज़ों को इन post office से जोड़ा जा सकेगा यह भी बहुत important है मतलब कि एक तरीके से यहां पर financial inclusion को प्रमोट किया जा रहा है तो यह important है अच्छे से याद कर लें डेटा को new digital banks की भी बात हो रही है new digital banks क्या है basically यहां पे 25 new digital banks का मतलब यह है कि 75 districts में in new digital banks को establish किया जाना है और यह जो digital banks बनने है वो districts में already जो scheduled banks है, scheduled commercial banks है, उनको in digital banks में convert किया जाना है, और plan क्या है, number क्या है, 75 new digital banks, यह important है, यह data अच्छे से जात कर लें, अगर हम बात करें, gift city related announcements की, तो इसमें international abbreviation center भी एक तरीके से setup किया जाएगा, ताकि इसमें जो world class की university है, उसको चालू किया जा सके, और उसमें domestic regulation को लागू क किया जा सके, अपने आप में ये भी बहुत important है, अगर आप financial inclusion लाना चाहा रहे हैं, या जो digital payments है, या financial digitization को बढ़ावा देना है, तो वहाँ पर ये ऐसे decisions लेना बहुत जरूरी हो जाता है, ना दोस्तों यहाँ पर देख लेते हैं, next sector क्या है, तो next sector है, health sector, यानि कि health sector से related, यहाँ पर क्या important announcements होई है, वो भी आपको जाना बहुत जरूरी है, तो यहाँ पर देख लिए दो बिंदों है, basically, national digital health ecosystem की बात की जा रही है, national tele mental health program की बात की जा रही है, जहाँ दोस्तों आप दोनों को आप मोड़े तोर पर समझ पा रहे होंगे, तो यहाँ पर digital health ecosystem की बात की जा रही है, basically, एक ऐसा ecosystem त्यार किया जाना है, जिसमें हम digital registries रख पाएं, यानि कि जो भी health providers हैं, या जो health seekers हैं, या जो patients हैं, या जो hospitals हैं, उनके registries को एक तरीके से digitalize किया जा सके, health facilities एक तरीके से provide की जानी है, या health facilities का किस तरीके से integration हो सकता है, वो भी important है, unique health identity भी एक तरीके से बननी बहुत जरूरी है, और universal access to health facilities भी देना बहुत जरूरी है, ताकि patient कहीं पे भी रहे, किसी भी location में जा रहा है, अपनी एक बकाइदा मतलब अगर उसको कोई भी बीमारी चल रही है, तो उसको अपनी जो history है, उसको साथ लेने के भी जरूरत ना पड़े, ता इंप्रूब करना या mental health के टम में awareness लाना भी बहुत जरूरी है, तो mental health of citizens के टम में बात की जा रही है, और government ने प्लान किया है, कि वो एक national level mental health counseling program भी launch करेगा, जो कि बहुत important है, और दूसरों यहाँ पर दूसरा करम sector देखें, that is, telecom sector related announcements क्या हुई है, तो यहाँ पर जान ल दिया है, metro cities में, लेकिन अभी भी इसको एक तरीके से trial basis भी रखा जा रहा है, और basically यहाँ पर जो 5G spectrum है, उसका auction नहीं किया गया है, तो telecom sector में यह सबसे बहुत important बात है, कि 5G spectrum का auction किया जाना है, भारत net project को भी एक तरीके से improve किया जाना है, यहनिकि telecom sector में भारत net project, जो कि basically आप इसको समझे, भारत net project अभी थोड़ा आगे discuss करते हैं, भारत net project में एक तरीके से improvement लानी है, इसको एक तरीके से expand किया जाना है, और जो biggest announcement हुई है, वो एक तरीके से यह हुई है कि 5G spectrum का यहाँ पर auction होगा, तो यह बहुत important है, आप इसको अच्छे तरीके से याद कर लीजे, और मतलब यह 5G से related ही, basically यहाँ पर announcement है, टेलीकॉम सेक्टर में यह बहुत बड़ा एक तरीके से improvement होगा, अगर 5G को अच्छे तरीके से rollout किया जा रहा है तो, और अगर हम यहाँ पर बात करें कि 5G ecosystem development की, तो basically यहाँ पर government यही एक तरीके से रखना चारी है, कि broadband and mobile communication को खासवर पर rural और remote areas तक किस तरीके से पहुचाया जा सके, या किस तरीके से इन areas को communicable बनाया जा सके, broadband and mobile के द्वारा, तो उसके लिए यहाँ पर 5G ecosystem को develop करना बहुत जरूरी है, तो यह basically जो यहाँ पर scheme रखी गई है, वो PLI scheme रखी गई है, यह important है, इसको मैंने आपको भी बोला है, इसको detail में जरूर पढ़ लीजेगा, यहाँ पर जो universal service obligation है, उसके term में बात की जा रही है, और इसके लिए technology का किस तरीके से अप्रेडिशन किया जा सकता है, वो बात की जा रहे है, तो government ने इसको भी plan किया है, भारत net project, तो आप यहाँ पर समझ लीजे, भारत remote areas हैं, जो rural छेतर हैं, यानि कि जो गाउं हैं, उन गाउं तक भी हमें एक तरीके से यह जो optical fiber है, उसको पहुँचाना है, यानि कि optical fiber का मतलब यह है कि वहाँ पे एक तरीके से broadband या net की उपलब्दा को पहुँचाना है, ताकि गाउं के लोग भी पूरी तरीकी से digitize हो बहुत important है आपके exam के context में, अगर हम बात करें, इंफ्रा status to data centers की तो government ने इसको भी प्लान किया हुआ है, मतलब कि यहाँ पे establishment and management of data center को भी रखा जाना है, ताकि जो भी यहाँ पे बात की जा रही है, communication के time में, या जितने भी type का data है, उन data में किस तरीके के access दिया जा सकते ह है, उसको किस तरीके से अच्छे, उस पे किस तरीके की research की जा सकती है, उसको किस तरीके से fruitful use किया जा सकता है, यह बहुत important है, और दूसरा sector अगर हम देखें, that is defense budget, यानि कि defense field में किस तरीके का यहाँ पे announcement हुई है, तो भी जाना बहु जरूरी है, मैं आपको बता दूँ, यहाँ पे basically finance minister ने जिस तरीके के statement यहाँ पे दिया है, वो ऐसे ही समझ में आ रहा है कि government जो है, वो defense field में self-reliance होना चारी है, मतलब कि एक तरीके से self-dependent भी होना चारी है, और यहाँ पे एक तरीके से government की different courses जारी है, और इसमें सबसे जो important जो courses है, that is defense R&D opened, मतलब यहाँ इसके लिए है दोस्तों कि government जो है, वो private industry के लिए defense R&D sector को बढ़ावा देने वाली है, उसके लिए open करने जा रही है, और इसमें जो total funding है, या total budget allocation and defense में, उसका 25% जो है वो इसी में जा रहा है, यानि कि defense R&D को open करने के लिए ही जाने वाला है, तो इसकी importance बहुत है, because इसमे यह basically planning है, बहुत important है, because दोस्तों यहाँ पर private sector अच्छे तरीके से defense tools का development कर पा रहा है, या उनको produce कर पा रहा है, तो देश से इन tools का और equipments का एक तरीके से export किया जा सकेगा, जो कि देश की आमदनी को definitely बढ़ाएगा, तो बहुत important है, और यहाँ पर देख लेते हैं, दूसर transport related, मतलब कि railway and transport related यहाँ पर important announcements क्या हुई है, यह बहुत important है दोस्तों, जब भी infra की बात आती है, और जब भी ministries की बात आती है, तो ministries में railways बहुत important ministry हो जाती है, तो इसे related भी important जो announcement से उनको जानना बहुत जरूरी हो जाता है, तो देखें यहाँ पर आप national highway networks to be expanded by 25,000 km, य और अगर हम यहाँ पर बात करें, ट्रेंज की तो government ने 400 new generation की बंदे भारत ट्रेंज को चलाने का निरने लिया है, एक तरीके से plan किया है, जो कि मैंने आपका उल्री बता दिया है, कि बहुत important है देश को गती देने के लिए, और खास्तों पर यह जो अमरित काल का period है, उसमे इसका यूज किया जाना है, इनुवेटी Metro Construction Projects को भी एक तरीके से commission किया जाना है, ताकि जो Metro Cities है, उन में एक तरीके से Metro को introduce किया जा सके, उन Cities में Metro को introduce किया जा सके, ताकि वो जो urban area है, वो जो city है, वो और तेजी से एक तरीके से develop हो पाए, गरती पकड़ पाए, बहुत important है So I hope दोस्तों आपको समझ में आगे होगा, मोड़े तर पर पर पूरा budget जो different fields हैं, जो different sectors हैं, उसमें किस तरीके से allocation हुआ है, किस तरीके की यहां पर announcement हुई है, तेकि यहां पर मैंने बहुत ज़्यदा आपको data देने की ecosystem नहीं की है, या बहुत ज़्यदा यहां पर आपको financial data देने की ज़रूत नहीं समझी है, अगर आप उसको sector wise amount में देखना चाह रहे हैं, तो उसकी एक बगायदा आप research करके list बना सकते हैं, आप उसको याद कर सकते हैं, कि किस sector में कितना budget allocate किया गया है, अलाकि मैं अगर यहां पर मोड़े तर पर बता दूँ कि यह पूरा का प बजट है, जो कि 2223 के लिए है, तो यह आप अच्छे तरीके से याद कर लीजे, और इसका किस तरीके से final data निकल कर आता है, यानि कि इस planning का, इस budget का outcome क्या निकल कर आता है, वो next assessment year में समझ में आएगा, लेकिन जैसा मैंने आप से अल्री बोला हुआ है, कि जब भी financial year खतम ह हो, तो final statement आता है, या जो आने वाला assessment year है, उसके लिए जो economical survey है, इन सब के टम में आपको हमीशा update रहना चाहिए, डेटा को अच्छे तरीके से पढ़ लेना चाहिए, याद कर लेना चाहिए, question इन से बनते रहते हैं, तो इसे के साथ ये वीडियो खतम करते हैं, यानि कि ज अगर आप चैनल में नए हैं, तो इसको आप सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लें, ताकि इंपोर्टन वीडियो आपसे मिस ना हो, राइट दूस्तों, और अगर आप करन फेस में एक तरह किसे MCQs के टम में अपडेटेट होना चाहिए, तो इस च हम आपसे नेश्ट वीडियो में, तब तक, have a nice day, great day and thank you.